हेलो फ्रेंड स्वागत है आज आपका मेरे न्यू ब्लॉग में आज मैं कहां पूजा कर रही हूँ आमला नौमी की और उसकी विधी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ डीदी के कहने पे मैंने ये पहली बार स्टार्ट किया है तो आएए बताती है इसमें क्य क्या करना है सबसे पहले इसमें गौर गनेश बनाना है गनेश बगवान और गौरी माता को जल अर्पन करना है गनेश बगवान को हल्दी अक्षद दुब्री देना है प्रशाद चढ़ाना है फूल चढ़ाना है उसके बाद गौरी माता का वैसे ही पूजा करना है उसके ब रिक्ष में आज संडे था तो मैंने जल नहीं दिया हुआ था उसके बाद उसमें जल देना है हल्दी जैसे नॉर्मली हम लोग पूजा करते है वो करना है और कच्चे धागे से उसको पांच बार उनको रैप करना है गोमना है और यहां हम लोग जगा बहुत छोटा था तो हम लोग अच्छे से परिक्रमा नहीं कर पा रहे थे बाकी 11 बार परिक्रमा करना है, 11 बार उनको चढ़ाना है, सिंदूर चढ़ाना है, प्रशाद चढ़ाना है और यहां मैंने भुवा दान किया है, इसमें भुवा दान करने की विधी है जिसमें भुआ को कट करके उसमें कुछ दान किया जाता है उसको नए कपड़े से रैप करके उसमें चूडी, बिंदी, सिंदूर, दान का सारा समान, अन वगेरा भी दान किया जाता है, पैसा दान किया जाता है, फल वगेरा, उसके बाद यहां पे नौ तरह का अनाज जिसको मिला दिया जाता है और इनको आवला के व्रिक्च को चढ़ाया जाता है माननता है कि आज के दिन आवला के व्रिक्च के पास पूजा करना वहां खाना बनाना वहां सोना और आवला वगेरा सब्चिज का दान करने का बहुत माननता है तो आज से मैंने स्टार्ट किया है बाकि इसी तरह से फूजा करना है, ग्यारा बार हम लोगों ने परिक्रमा की उनको सिंदूर चढ़ाया प्रशाद चढ़ाया और सिंदूर चढ़ाना है उसके बाद हर बार सिंदूर को खुद को भी लगाना है आरती करना है हम लोगों ने यूट्यूब पे उनका कथा भी सुना था बस इस तरह मेरा पूजा समाप्त हो गया था बाकी देखिए यहां मैं और दीदी पूजा कर रहे हैं यह सारा वीडियो मुसकान जी ने शूट किया है थाइंक यू मुसकान जी मेरे वीडियो शूट करन के लिए मुझे आइडिया देने के लिए मैं तो घर पे मुबाइल छोड़ के आ गए थी वड़ पर मुसकान जी ने और मुगोलू जी ने कहा कि आप वीडियो क्यों ने बना रही है तो फिर वो गई वीडियो के लिए मुबाइल लेके आई ममी जी ने कितना सारा फूल लगाया हुआ है यह नीची का व्यू यह है पूरा रवाई